हाय गुड मॉर्निंग मैं हूं आशीष वर्मा। Morning Call में आपका स्वागत है। शुरुआत इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। ग्लोबल मार्केट से संकेत मिले जुले। एशिया में निक्केई और एसजीएक्स NIFTY चौथाई परसेंट नीचे, लेकिन डाउ फ्यूचर्स में 70 अंकों की मजबूती। हालांकि शुक्रवार को कमजोर बंद हुए थे अमेरिकी बाजार, डाउ में लगातार पांचवें दिन गिरावट। बाइडेन और शी जिनपिंग की बातचीत से डिमांड बढ़ने की उम्मीद और अमेरिका में भंडार घटने से कच्चे तेल में मजबूती, 73 डॉलर्स के पार ब्रेंट, लेकिन फेड के बॉन्ड खरीद को लेकर अनिश्चितता से सोने में नरमी, 1800 डॉलर के नीचे कॉमेक्स गोल्ड। एसएनपी ग्लोबल ने भारतीय AIRTEL का आउटलुक निगेटिव से स्टेबल किया, लेकिन रेटिंग में कोई बदलाव नहीं, ट्रिपल बी माइनस पर बरकरार। रेटिंग एजेंसी को आगे बीटा और आरपू में बढ़ोतरी की है उम्मीद। छह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में 18 साल के ऊपर के सभी लोगों को लगी वैक्सीन की पहली डोज। देश भर में 74 करोड़ से ज्यादा वैक्सीनेशन। और विजय रूपाणी के बाद गुजरात के नए मुख्यमंत्री होंगे भूपेंद्र पटेल। आज दोपहर मिलेंगे सीएम पद की शपथ, समारोह में अमित शाह रहेंगे मौजूद। चलिए सोमवार की सुबह नए और एक और इंटरेस्टिंग हफ्ते की आज से शुरुआत होती हुई। एक लंबे वीकेंड के बाद आप सबका स्वागत है और अप फ्रंट एक बार फिर से आप सबको हमारी पूरी टीम की तरफ से गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। लंबे वीकेंड से आए हैं, लेकिन पहली चीज मैंने चेक करी थी अगली छुट्टी कब आ रही है, 15 अक्टूबर को आएगी। तो यहां से लेकर तब तक मैदान साफ है, बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी। <laughs> लेकिन आगे क्विकली बढ़ जाता हूं। दो दो दिनों के क्यूज हमें, क्योंकि एक्सटेंडेड वीकेंड से हम लौट के आए तो दो दो दिनों के क्यूज डाइजेस्ट करने हैं। पहले क्विकली बीता हफ्ता, एक ट्रंकेटेड एक छोटा हफ्ता था, मंडे टू थर्सडे ट्रेड हुआ था, वो ट्रेड की मैपिंग आप लोगों की स्क्रीन पर आएगी। बीता हफ्ता भारतीय बाजारों के लिए जैसे थर्सडे का ट्रेडिंग सेशन था, इंटरडे चार्ट दिखाइए डायरेक्टर साहब, उसके बाद पूरे हफ्ते की मैपिंग दिखाइएगा। जैसे थर्सडे को कंसोलिडेशन का दिन दिन था, ठीक वैसे ही पूरा बीता हफ्ता भी एक कंसोलिडेशन मोड में भारतीय बाजारों ने गुजारा। NIFTY एक चौथाई फीसदी वीक ऑन वीक मजबूत, NIFTY BANK ऑलमोस्ट एक चौथाई फीसदी वीक ऑन वीक दबाव के साथ। एफआईएस ने 1100 करोड़ रुपए की कैश मार्केट में बीते हफ्ते बिकवाली करी तो उसके सामने डीआईएस की तरफ से 1100 करोड़ रुपए के आसपास की बाइंग होती हुई नजर आई। तो एकदम consolidation, week on week flat थे भारतीय बाजार।
और ध्यान रखें, इस हफ्ते भी कोई बड़े क्यूज का अपफ्रंट तो अभाव नजर आता है, तो देखना होगा ये हफ्ता कैसा पैन आउट होता है। लेकिन जैसे मैंने कहा दो दिनों के क्यूज डाइजेस्ट करने हैं, तो जरा दो दिनों के यूएस मार्केट का प्रदर्शन दिखाइएगा। दोनों दिन वीकनेस थी। थर्सडे को डाउ 150 पॉइंट और नैस्डैक 38 पॉइंट गिरा। उसके बाद फ्राइडे को यानी कि प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन डाउ में दो सौ बहत्तर अंकों का दबाव, नैस्डैक 133 अंक कमजोर। तो फ्राइडे का तो डायरेक्टर साहब दिखाई सकते हैं स्क्रीन पे ट्रेड, वो भी कमजोरी के साथ था। अब कंफ्यूजन दो दिनों के क्यूज में किस तरह की पिटाई होने वाली है भारतीय बाजारों की, ये एसजीएक्स NIFTY तो दिखा रहा है क्या इतनी वीकनेस होगी, इससे ज्यादा वीकनेस होगी। तो मैंने क्या क्या था, थर्सडे को साढ़े तीन बजे जब हम बंद हुए थे उस समय डाउ फ्यूचर्स का भाव नोट डाउन कर लिया था। तो उसके बाद की तेजी मंदी, आज सुबह की तेजी सब कैप्चर हो जाती है। तब का डाउ फ्यूचर से अब का डाउ फ्यूचर जो है 250 पॉइंट नीचे है। नैस्डैक तब से लेकर अब तक 120 पॉइंट का दबाव है। ये दो दिनों के क्यूज हमें डाइजेस्ट करने हैं। और एक और इंटरेस्टिंग क्यूज है, तब और अब दिखा दीजिएगा। उसमें आपको यूए, अ, कच्चा तेल जो है 73.5 डॉलर्स के आसपास के खड़ा हुआ है, वो इंच अप हुआ है अच्छा खासा इस एक्सटेंडेड वीकेंड के दौरान। पर क्या आधा परसेंट गिरेंगे? नहीं। दरअसल एसजीएक्स NIFTY को देख लूं तो महज 10 पॉइंट का मूवमेंट दिखा रहा है तब से लेकर अब के बीच में। और एसजीएक्स NIFTY जहां खड़ा है 365 का भाव, ये एग्जैक्टली वही है जहां NIFTY फ्यूचर्स थे। तो दरअसल हम एक फ्लैट ओपनिंग दिखाएंगे अगर ये क्यूज सही है, एसजीएक्स NIFTY जहां खुलने की इंडिकेशन दे रहा है वो सही है। तो ज्यादा घबराने की जरूरत है नहीं, फ्लैट ओपनिंग होगी। कुछ हद तक यूएस की वीकनेस हम थर्सडे को डाइजेस्ट करके गए थे और आज डाउ फ्यूचर्स दरअसल मजबूती के साथ ट्रेड कर रहा है। ऐसे में ग्लोबली मूड माहौल है कैसा, नीरज जी से समझूंगा। वीरू बताएंगे कैसे हफ्ते के पहले कारोबारी सत्र स्ट्रेटेजाइज करना है और हर्षिता बताएंगे तमाम इंपॉर्टेंट स्टॉक्स इन न्यूज। दो दो दिन और प्रोड्यूसर साहब ने लिखा पांच दिनों से लगातार वीकनेस, पूरा हफ्ता गड़बड़ा गया मामला, चल क्या रहा है यूएस में?
यस you right, पूरा वीक कमज़ोर हुआ है। देखिए, अब दो तीन खबरें हैं जो जिसके आधार पर मार्केट अपने आप को रीएडजस्ट कर रहा है। एक तो यह है कि इस हफ्ते में आ, पूरी दुनिया की बड़ी कंट्री जो है, यूएस है, यूके है, चाइना है, सबके इन्फ्लेशन और आईआईपी के नंबर्स हैं और ये नंबर्स मंथली आगे की पॉलिसी डिसाइड करने में बड़े इंपॉर्टेंट होंगे। तो एक तो बड़ा वो हैंगओवर है। दूसरा ये कि डेमोक्रेट्स जो इस समय रूलिंग पार्टी है यूएस की, उसने टैक्स प्रपोजल रखे हैं। अभी जो बाइडेन साहब चाहते थे अट्ठाईस परसेंट टैक्स करना, हाँ।
ये बाइडेन साहब की पार्टी,
लेकिन अभी तक वो इक्कीस परसेंट पे ही है। अब वो उसको साढ़े छब्बीस परसेंट करने की तैयारी है। दूसरा जो वेल्थ टैक्स था, बाइडेन साहब तो उनतालीस परसेंट तक ले जाना चाहते थे, लेकिन उसको भी बढ़ा के पच्चीस तीस परसेंट करने की तैयारी, ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास। तो एक ये वाला हैंगओवर है। दूसरा ये जो नंबर्स है इसका हैंगओवर है। तो मार्केट उस चीज़ को एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है और वीक दिख रहा है। दूसरा जो इंडाइसेस हैं उसमें अगर आप देखें तो जितने भी बड़े इंडाइसेस एस को आप देखिए नैसडेक को देखिए रसेल को देखिए सब में पूरे जो कंस्टिट्यूएंट हैं उसमें मैसिवली गिरावट देखने को मिली है।
मतलब आप कह रहे हो इंडेक्स उतना दबाव नहीं दिखा रहा जितना ब्रॉडर मार्केट्स में पेन है।
जितना जैसे अपने यहाँ है ना कि बड़े स्टॉक्स कुछ स्टॉक्स चल रहे हैं तो इंडेक्स होल्ड कर रहे हैं लेकिन उसके अंदर आप जाके देखेंगे तो जैसे एस एन पी के 56 परसेंट स्टॉक्स जो हैं वो 10 परसेंट की गिरावट दिखा चुके हैं मई के हाई से।
इंडेक्स होल्ड कर लेते हैं।
वैसे ही रसल 2000 में 90 परसेंट स्टॉक जो है वो करेक्शन दिखा चुके हैं 15 से लेके 20 परसेंट तक का करेक्शन उसमें ऑफ हाई से है। अब इसको सुन के लगेगा कि ये तो बड़ा मतलब नेगेटिव पिक्चर है लेकिन उसके अगेंस्ट में बहुत पॉजिटिव पिक्चर ये कि बहुत सारे हेज फंड्स ने अपनी सारी शॉर्ट पोजीशंस कट करके जीरो कर दी हैं। अब वो फ्रेश लॉन्ग की तरफ बढ़ रहे हैं ब्रॉडर मार्केट में क्योंकि गोल्डमैन सैक्स का जो प्राइमरी डेटा है वो ये इंडिकेट कर रहा है कि ईटीएफ और हेज फंड ने जो अपनी लॉन्ग पोजीशन जीरो करी है उससे मार्केट को सपोर्ट मिल जाएगा यहाँ पे। तो कहने का मतलब ये है कि अभी भी दोनों तरह के व्यूज जो है ना, एक जो टसल चल, इसको लगता है कि महंगाई बहुत बढ़ गई है और फेड की बैठक है, यूरोपियन यूनियन ने कह दिया कि आने वाले क्वार्टर्स में हम फेड बॉन्ड की टैपरिंग करेंगे, तो अब लोगों की नज़र इस पर लगी हुई, ये क्या कहते हैं, तो दोनों तरफ से चल रहे हैं, अपने अपने लोगों के व्यूज़ हैं, फंडामेंटल्स जो है एक्सट्रीमली सपोर्टिव हैं क्योंकि इतना पैसा आज झोंक दिया गया है और कैपेक्स गवर्नमेंट की तरफ से है, वर्ल्ड वाइड कैपेक्स तेरह परसेंट बढ़ा एस की रिपोर्ट के मुताबिक।
टसल चल रही है।
तो अब ये देखना है कि किस तरफ पल्ला बैठता है, लेकिन मुझे लगता है कि फंडामेंटल्स की तरफ जाना चाहिए, मार्केट अभी भी बहुत स्ट्रांग है,
हम्म, तो कहीं धूप कहीं छाव, आपको देखना है अपने हिसाब से।
कहीं धूप कहीं छाँव।
इस समय टसल चल रही है। अच्छा, ये बाइडन साहब और शी जिनपिंग साहब फोन कैसे कर लिए?
देखिए वो एक औपचारिकता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चाइना का भी एक्सपोर्ट डेट आप देखिए तो उसका मैसिव पार्ट जो है यूएस से आया है, बावजूद इतना झगड़ा और ये सब चल रहा था, तो एक कटसी सी मुलाकात है, उससे कुछ खास निकल के आना नहीं है। आना कोविड से चाहिए भाई। कोविड जो है चाइना में एक प्रांत में जो है आउटब्रेक हुआ है, इसराइल में चौथी डोज लगाने की तैयारी चल रही है, फोर्थ बूस्टर।
तो ये तो हमेशा के लिए हो गया, ये पैंडेमिक नहीं एंडेमिक है, आपके साथ रहे।
लगते रहेंगे ये।
हाँ तो ठीक है, बस ये है कि उसका इम्पैक्ट रिड्यूस होता रहे, वैक्सीनेशन फायदा करें तो दिक्कत है नहीं ज़्यादा फिर। ठीक है, ये ग्लोबल पर्सपेक्टिव हो गया, ग्लोबल मार्केट्स का मूड हो गया। एप्पल का स्टॉक खास तौर पे एक लेगार्ड के तौर पे था फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में। अच्छा, इन्फ्लेशन की बात छिड़ी नीरज जी ने, तो आज हमारे यहाँ इन्फ्लेशन के आंकड़े आने, कल यूएस में रिटेल इन्फ्लेशन के आंकड़े आने, तो हाँ उस पर नजर, क्योंकि अगले हफ्ते वो बैठक आने वाली है फेड की।
सीपीआई यस।
तो ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट्स रडार पे रखेंगे। क्विकली जा रहा हूं मैं वीरू के पास ये समझने के लिए कि अब मार्केट्स को कैसे अप्रोच करा जाए। एक कंसोलिडेशन वाले हफ्ते से अब निकल के एक्सटेंडेड वीकेंड के बाद क्या कुछ मूड माहौल बदला है क्या वीरू, ऐसा होगा क्या? कैसे अप्रोच करें इस मार्केट्स को, डेटा क्या कह रहे हैं?
जी हाँ, देखिए आशीष, गुड मॉर्निंग। और लास्ट सेशन में एफ I S और डी एस की तरफ से थोड़ा सा कैश आया, सात सौ चार, चार सौ तेईस करोड़ रुपए का, लगभग ग्यारह सौ तेईस करोड़ रुपए की बाइंग थी। उसने डाउनसाइड को रेस्ट्रिक्ट किया। लेकिन बड़ी बात यह है आशीष, जो कि गौर करने लायक है, कि अभी आपकी एवरेजेस के ऊपर हैं, लेकिन थोड़ा सा अलर्ट मैं इस प्रोस्पेक्टिव से कर रहा हूं कि एफ I S ने पिछले कुछ सेशन में अपनी इंडेक्स की लॉन्ग काट के शॉर्ट करने की टेंडेंसी को डेवलप किया है। स्टॉक फ्यूचर्स में लॉन्ग काट के शॉर्ट, लॉन्ग काट के स्टॉक फ्यूचर्स को शॉर्ट करने की टेंडेंसी को डेवलप किया है। अब देखिए लास्ट सेशन में भी आशीष 1516 करोड़ रुपए का इंडेक्स बेचा, छिहत्तर सौ कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग, लगभग 10,000 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग काट लिए। उसके बाद 1275 करोड़ रुपए की अगर आप देखें सेलिंग स्टॉक फ्यूचर्स में है, शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट 15,000 और करीब 2,000 कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग काट लिए। तो थोड़ा सा एफ I S ने अपने आप को प्लेसमेंट जो है ना उनकी, वो थोड़ी सी नेगेटिव है आशीष। लेकिन याद रखिएगा ऊपर की तरफ पंद्रह सॉरी सत्रह चार सौ और सत्रह पांच सौ, इस दो जोन में आशीष इस वीकली कॉन्ट्रैक्ट में जिसमें हम फुल फ्लेज ट्रेड, ट्रेड करेंगे सारे सेशन में, सबसे बड़े कॉल राइटर्स हैं और नीचे 300 और 200 की जोन में सबसे बड़े पुट राइटर्स हैं। और एक और चीज याद रखिएगा, जब तक आपका फर्स्ट सेकंड बेस यानी करीब करीब सत्रह एक सौ इक्यानवे जो आपकी स्क्रीन पर आएगा और सत्रह दो सौ चौबीस, जब तक ये वॉलेट नहीं होता तब तक शॉर्ट का मन नहीं बनाना है मेरे को, क्योंकि ये मेरा ऑप्शन सपोर्ट है और साथ ही साथ ये मेरा निफ्टी का 10 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। तो शॉर्ट तो नहीं करूंगा, बाय करना चाहिए। देखिए फर्स्ट डिप को मॉनिटर करिए। फर्स्ट डिप है सत्रह दो सौ तिरासी दो सौ अट्ठावन, यहां टिके तो लॉन्ग करेंगे, या फिर पिछले आ, अगर एक डेढ़ घंटे इस पर भी ना टिके तो फिर सेकंड बेस पर अगर आप देखें बाइंग का अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन 191224 तक शॉर्ट नहीं करना है। और ऊपर आशीष 394.10 ये एग्जिट जोन है, यहां से निकल जाइए। अभी भी लग रहा है कि इंडेक्स इस रेंज में रहेगा और नई तेजी के लिए निफ्टी स्पॉट का सत्रह चार सौ बावन के ऊपर टिकना जरूरी है, उसी के ऊपर हम सत्रह पांच सौ की कॉल ऐड करेंगे, अदरवाइज नहीं। NIFTY BANK आशीष, थोड़ा सा अलर्ट मैं NIFTY BANK पे कर रहा हूं। छत्तीस आठ सौ सैंतीस हजार के रेंज में ह्यूज कॉल राइटर्स हैं और ऑप्शन सपोर्ट आता है छत्तीस हजार की पुट और छत्तीस दो सौ जो कि इसका twenty day exponential moving average है। तो इस जोन को ट्रेड कीजिएगा। छत्तीस दो सौ से पहले शॉर्ट करने का, यानी छत्तीस हजार के टूटने से पहले शॉर्ट करने का कोई मन नहीं है। इसके ऊपर छत्तीस दो सौ, छत्तीस आठ सौ की रेंज नजर आ रही है, इसको प्ले करिए। तो आशीष लास्ट वीक से जो डेटा इस हफ्ते ट्रेवल कर रहा है इस वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में, वो इंडिकेट कर रहा है रेंज, अभी भी इस रेंज को रिस्पेक्ट कीजिएगा। हाँ, लेकिन एफ I S ने अपने आप को थोड़ा सा नेगेटिवली प्लेस किया है आशीष।
तो वो थोड़ा सा एक कॉशियस अंडरटोन एफआईएस ने जिस तरह से अपने आप को प्लेस किया है, लेकिन अभी भी रेंज में है, जब तक वो डिफाइंड थ्रेशोल्ड्स ब्रीच नहीं होते नीचे की तरफ ऊपर की तरफ, तब तक वो रेंज का ब्रेकआउट शायद होता हुआ नजर ना आए। उस रेंज को स्मार्टली प्ले अप करिएगा। आज की trading bets Prudent broking services कह रहे हैं marico खरीदना है 596 के टारगेट्स। आईडीबीआई कैपिटल कह रहे हैं कैनरा बैंक खरीदना है 170 का लक्ष्य, और निर्मल बंग कह रहे हैं अशोक लेलैंड खरीदारी करके चलिए 134 का टारगेट यहां पे हासिल होगा। तो सारे बाय कॉल्स आ रहे हैं, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस आप लोगों की स्क्रीन पे मेंशन है, प्लीज नोट डाउन कर लीजिए। हर्षदा के पास जा रहा हूं आज के तमाम इंपॉर्टेंट स्टॉक्स न्यूज जानने के लिए। Harshada, good morning.
Morning Ashish, शुरुआत ZOMATO के साथ करेंगे। कंपनी ने इनफैक्ट ये अपडेट दे दिया है कि 17 सितंबर से वो अपनी ग्रोसरी जो डिलीवरी शुरू कर रहे थे पायलट के तौर पर वो कर चुके थे, जो पायलट चल रहा था वो बंद कर रहे हैं 17 सितंबर ऑनवर्ड्स। कंपनी मानती है कि दरअसल ग्रोफर्स में जो इन्वेस्टमेंट किया और ग्रोफर्स दरअसल इसी में माहिर है, तो उसी के जरिए ज़्यादा बेहतर होगा कंपनी के लिए इस बिजनेस में अपनी पकड़ जमाना। दूसरी तरफ कंपनी ने अपने न्यूट्रास्यूटिकल बिजनेस को भी वाइंड अप कर लिया है, वहां पर भी शुरुआत पिछले साल ही की थी, आ, इसको लेकर थोड़े से बुलिश थे, लेकिन अब लग रहा है कि वहां पर बात नहीं बनेगी, तो कोर बिजनेस पर दरअसल कंपनी फोकस करने वाली है, ये अपडेट निकल कर आया। दूसरी तरफ आज भारती AIRTEL रेडार पर रहेगा। दरअसल एस एंड पी की एक रिपोर्ट निकली है जहां पर उन्होंने अपना आउटलुक दरअसल नेगेटिव से स्टेबल किया है, लेकिन रेटिंग में कोई बदलाव नहीं है। ट्रिपल बी माइनस की रेटिंग बरकरार है, लेकिन हाँ आउटलुक बेहतर हुआ है। एस एंड पी कहता है कि कंपनी का adjusted EBITDA F I twenty two में 16 से 18 परसेंट बढ़ता हुआ दिखाई देगा, एफ I twenty three में 9 से 11 परसेंट तक की ग्रोथ दिखा सकता है और आरपू में एक अच्छा खासा पिकअप देखने को मिलेगा। धीमी गति से ही सही लेकिन इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। ये एक संकेत एस एन पी पढ़ रहा है कंपनी के हाल ही के फंड रेज और ऑफकोर्स जो भी बयान कंपनी की ओर से आए हैं। Garden Reach Ship Builders radar पर रखिएगा। दरअसल यहाँ पर कंपनी ने आ, फ्रांस की नेवल ग्रुप के साथ एक करार किया है। ये सरफेस शिप्स जो क्रूजर्स हैं, फ्रिगेट्स हैं, डेवलपर्स हैं, ये तमाम चीज़ें डेवलप करने वाले हैं मिलकर, और ये भारतीय नौसेना के लिए तैयार किए जाएंगे और साथ ही साथ इंटरनेशनल मार्केट में भी दरअसल इन शिप्स को बेचा जाएगा। तो ये एक डेवलपमेंट गार्डन रीच की ओर से आती हुई। अरविंद स्मार्ट स्पेसेस की ओर से एक डेवलपमेंट है। कंपनी ने पचासी करोड़ दरअसल जुटाए हैं H D F C capital affordable retail fund को हिस्सा बेचकर, और प्रमोटर्स ने भी यहाँ पर कुछ हिस्सा खरीदा है। आ, इस फंड रेज में एक सौ चौबीस रुपये प्रति शेयर पर स्टॉक इनफैक्ट 147 पर टिका था, तो एक डिस्काउंट पर दरअसल ये फंड रेज हुआ है। प्रकाश इंडस्ट्रीज के लिए भी एक डेवलपमेंट है। कंपनी सक्सेसफुल बिडर पाया गया है भास्कर पारा कोल माइन के लिए। ये ट्वेल्थ ट्रांच था कोल माइन ऑक्शंस का। कंपनी स्टील बिजनेस माइनिंग में वैसे भी है, तो उनके लिए यहाँ पर एक इनपुट आसानी से हाथ लगता हुआ दिखाई देगा। वैसे भी हम जानते हैं कि कोल की क्या क्राइसिस चल रही है एट the moment, तो ये एक और डेवलपमेंट प्रकाश इंडस्ट्रीज के लिए।
ओके, तो सीएलएसए भारतीय खबरों में मैं देख रहा था नीचे टिकट टीम चला रही है। सीएलएसए की रिपोर्ट आई है बाय 825 का टारगेट। ZOMATO चर्चा में था कल से जब वो मनी कंट्रोल की एक्सक्लूसिव आई थी। क्रेडिट सुइस की रिपोर्ट आई है भाई आउट परफॉर्मेंस एक के टारगेट्स वहाँ पर और एचयूएल पे बहुत सारे अपग्रेड्स आते हुए आपकी स्क्रीन पे चल रहे हैं। अच्छा, आज इन्फ्लेशन के आंकड़े आएँगे, वो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। दूसरा, कल परसों से मेरे ख्याल से प्रेम जी साहब ने ट्वीट कर दिया था कि विप्रो में आज से उनके जो सीनियर स्टाफ है हफ़्ते में दो दिन ऑफ़िस आएगा। हालाँकि एक नॉन इवेंट है, लेकिन चर्चा थी तो मैं बता देता हूँ, ज्यादातर लोग ऑफ़िस वैसे ही जाने लगे हैं। तो विप्रो ने लेकिन वो मेंशन करा ट्वीट करके, तो काफी ट्रेंड हो रहा था। ठीक है, ब्रेक ले रहा हूं। ब्रेक के उस पर आज की कमोडिटी और करेंसी मार्केट्स की टॉप स्ट्रेटजीज।